तो कैसे हैं आप लोग? अपनी current affairs की अगली क्लास है जहां पे हम current affairs की बात कर रहे हैं एंड सेकंड क्लास है जहां पे हमने बात करी प्री मेंस इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से सब कुछ कवर करने वाले हैं topic wise along with PYQs। और उसके अलावा हमने current affairs की वेटेज देख ली थी, साथ में हमने कुछ क्वेश्चंस देखे थे। अभी ये वाला टॉपिक चल रहा है, ये अभी पूरा नहीं हुआ है। शुरू करते हैं आज का टॉपिक बिना टाइम वेस्ट करें और उसके बाद क्वेश्चंस पे वापस आएंगे। मैं एक बारी फटाफट से जो लोग आज पहली बार आ रहे हैं एक बारी उनके बेनिफिट के लिए बता देता हूं कि पिछली क्लास में हमने क्या डिस्कशन करा था। पिछली क्लास में हमने ये डिस्कशन करा था कि अगर मार्केट में मार्केट में अगर लिक्विडिटी ज्यादा है, याद करिए प्याज वाला एग्जांपल डेढ़ सौ रुपए देगा, मार्केट में अगर लिक्विडिटी ज्यादा है तो उस केस में हमारे को महंगाई देखने को मिलेगी, हमारे को महंगाई देखने को मिलेगी और हमारे को Inflation देखने को मिलेगा। ये वाली बात हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये एक कीवर्ड है जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि अगर मार्केट में पैसा ज्यादा है, लिक्विडिटी ज्यादा है तो Inflation महंगाई दर ज्यादा रहेगा। अगर मार्केट में अगर मार्केट में लिक्विडिटी कम है, मार्केट में अगर लिक्विडिटी ज्यादा है तो महंगाई रहेगी। मार्केट में अगर लिक्विडिटी कम है, मार्केट में अगर लिक्विडिटी कम है, अगर यहां पे महंगाई दर कम है, यहां पे अगर लिक्विडिटी कम है, पैसा कम है, तो याद करिए फूल वाला एग्जांपल मैंने आपको दिया था कि किसी की फूल की दुकान है, बुक्के की दुकान है, तो उस केस में there would be low GDP and उस केस में there is a possibility of unemployment as well. ये वाले दो एग्जांपल मैंने आपको दिए थे लिक्विडिटी से लिंक करते हुए। ये दो मेजर बातें हमने लास्ट क्लास में डिस्कस करनी थी। ये कंक्लूजन हम आज यूज करने वाले हैं। ये कंक्लूजन जो है हम आज यूज करने वाले हैं कि अगर लिक्विडिटी ज्यादा है, लिक्विडिटी ज्यादा है तो महंगाई रहेगी, लिक्विडिटी कम है तो जीडीपी और अनएम्प्लॉयमेंट, जीडीपी कम रहेगा और अनएम्प्लॉयमेंट ज्यादा रहेगी। इसी के साथ मैंने एक चीज और बताई थी, ये बेसिकली हम यहाँ पे एक बारी फटाफट से समरी देख रहे हैं, फटाफट से समरी देख रहे हैं एक बारी हम यहाँ पे कि पिछली क्लास में हमने क्या करा था, लेक्चर वन की समरी देख रहे हैं। और साथ में हमने क्या देखा था कि जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है, कि जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है वो तीन तरीके की होती है। एक होती है एकोमोडेटिव पॉलिसी, एक होती है न्यूट्रल पॉलिसी और एक होती है हॉकिश पॉलिसी। और मैंने आपको बताया था कि इन तीनों का लिक्विडिटी से क्या लिंक होता है। एकोमोडेटिव में हम लिक्विडिटी बढ़ाना चाहते हैं, न्यूट्रल में हम लिक्विडिटी सेम रखना चाहते हैं और हॉकिश में हम लिक्विडिटी को कम करना चाहते हैं। ये तीन बातें हमने देखी थी कि किस टाइप की मॉनेटरी पॉलिसी होती है। ये सारी की सारी बातें हमने पिछली क्लास में डिस्कस करी थी। यस, यहां तक क्लियर होता है तो एक बार थम्स अप दे दो फटाफट से और फिर इसके आगे कंटिन्यू करते हैं अपनी स्टोरी। यहां तक अगर सब क्लियर है तो एक बार थम्स अप दे दो। राइट, मॉनेटरी पॉलिसी में एक जो टर्म शक्तिकांत दास बार बार यूज करते हैं उसे कहते हैं Repo rate. एक टर्म जो बार बार इस्तेमाल किया जाता है मॉनेटरी पॉलिसी में, एक टर्म जो बार बार यूज किया जाता है मॉनेटरी पॉलिसी में, उसे बोले जाता है Repo rate. ये ब्लॉक डायग्राम आप एक बार ही बना लेंगे तो आपको हमेशा के लिए ये वाला कॉन्सेप्ट समझ आ जाएगा। ठीक है, अब यहां पे क्या हो रहा है, सबसे पहले सवाल उठता है कि ये Repo rate क्या होता है। यहां पर जो सबसे पहला सवाल उठता है वो ये है कि ये Repo rate होता क्या है, what is this repo rate. आप ये देखिए कि bank का बेसिकली काम क्या होता है, लोगों को आगे लोन देना। ये जो हम यहाँ पे बैंक्स देख रहे हैं, ये जो हम यहाँ पे बैंक्स देख रहे हैं, इनका मेजर काम क्या होता है, आगे लोन देना। इनका मेजर काम क्या होता है, आगे लोन देना। टाटा अंबानी अडानी टाइप बिजनेसमैन को आगे लोन देना, ये इनका मेजर काम होता है। ठीक है, यहां पे एक साइकिल चलती है। सपोज करिए bank के पास आज की तारीख में पैसा नहीं है, सपोज करिए bank के पास आज की तारीख में पैसा नहीं है, bank के पास आज की तारीख में पैसा नहीं है, सपोज करिए। यहां पे एक कॉन्सेप्ट आता है जिसे कहते हैं रेपो। रेपो का बेसिकली मतलब होता है इस वर्ड को मैं दो हिस्सों में ब्रेक कर रहा हूं, ये बेसिक समझना जरूरी है, तभी आपको एग्जैक्टली रेपो का मतलब समझ में आएगा प्रीलिम्स और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। रेपो का एग्जैक्ट मतलब होता है रीपर्चेज ऑपरेशन। रेपो का यहां पे जो मीनिंग होता है that is repurchase operation. Repo का यहां पे एग्जैक्ट मतलब होता है रीपर्चेज ऑपरेशन। रेपो का मतलब होता है repurchase operation, repurchase operation. Repo का मतलब होता है रीपर्चेज ऑपरेशन। सवाल उठता है ये रीपर्चेज ऑपरेशन का क्या मतलब है? सवाल उठता है ये जो रीपर्चेज ऑपरेशन है इसका क्या मतलब है? रीपर्चेज ऑपरेशन का मतलब होता है, देखेंगे ध्यान से, आईसीआईसीआई आरबीआई के पास गया कि सर थोड़े से पैसे दिलवा दो, पैसों की कमी है, मेरे को आगे टाटा अंबानी को बड़ा सा लोन देना है। आईसीआईसीआई जो है वो आरबीआई के पास गया कि मेरे पास पैसे की कमी हो रही है, आपके पास तो खुद की मशीनरी है, आप मेरे को एक बार पैसा दे दो। आरबीआई ने बोला ऐसे कैसे दे दूं, कल को तुम bank बंद करके भाग गए। आपने देखा होगा आजकल काफी ज्यादा हो रहा है कि बैंकें बंद हो जाती हैं रातों रात। हमने पंजाब महाराष्ट्र कोऑपरेटिव bank में देखा, हमने येस bank में देखा उसका शेयर किस तरीके से मार्केट में गिरा, कैसे वहां पे क्राइसिस आ गए। उसके अलावा बहुत सारे ऐसे bank है, मनापुरम और ये सब, माधवपुरा कोऑपरेटिव bank, ये सब जो रातों रात बंद हो गए। हर्षद मेहता स्कैम, केतन पारेख स्कैम, उस स्कैम में काफी सारे bank डूब गए। तो आरबीआई ने सीधा बोला कि भाई एक बात बताओ, अगर आपको पैसा चाहिए मैं आपको किस गारंटी पे पैसा दे दूं? आप तो कल को bank बंद करके भाग जाओगे, आपकी bank नुकसान में आई, पैसा तो मेरा जाएगा। आईसीआईसीआई bank ने बोला मैं एक काम करता हूं, आपके पास कुछ गिरवी रख देता हूं, कोलैटरल, मॉर्टगेज। आरबीआई ने पूछा क्या गिरवी रखोगे? आईसीआईसीआई ने बोला देखो मैं आपको government securities गिरवी देने को तैयार हूं, मैं आपको government securities देने को तैयार हूं। बेसिकली गवर्नमेंट सिक्योरिटी का क्या मतलब होता है? सरकार जो है मार्केट से पैसा उधारी में लेने के लिए अलग अलग प्रकार के कागज इशू करती है जिन्हें कहते हैं government securities. मतलब कि क्या हो रहा है, सपोज करिए सरकार को गति शक्ति प्रोजेक्ट के लिए पैसा चाहिए, सपोज करिए सरकार को गति शक्ति प्रोजेक्ट के लिए पैसा चाहिए, तो सरकार ने आईसीआईसीआई bank के मैनेजर को फोन करा और बोला जरा मेरे को सौ करोड़ रुपए भिजवाओ।
ऐसे ऑपरेशन में सरकार क्या करेगी, यहां पे गवर्नमेंट सिक्योरिटी देगी। गवर्नमेंट सिक्योरिटी का मतलब होता है कागज पे लिख के देगी कि मैंने आईसीआईसीआई bank से 100 करोड़ रुपए उधारी में लिए हैं और मैं फलाना फलाना टाइम के बाद 101 करोड़ रुपए या 102 करोड़ रुपए ब्याज समेत आईसीआईसीआई को वापस कर दूंगा, और पलटे में आईसीआईसीआई जो है वो 100 करोड़ रुपए यहां पे सरकार को दे देगा। यहां पे पलटे में आईसीआईसीआई जो है वो 100 करोड़ रुपए पलटे में सरकार को दे देगा। कहने का मतलब यह है कि ये सरकार है और ये आईसीआईसीआई है। आईसीआईसीआई के पास गवर्नमेंट सिक्योरिटी कहां से आई? वो ऐसे आई कि जब bank ने सरकार को लोन दिया अलग अलग प्रोजेक्ट्स के लिए, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, जीवन ज्योति बीमा योजना एटसेट्रा, अलग अलग योजनाओं के लिए जब bank ने सरकार को लोन दिया तो उस टाइम पे सरकार ने गवर्नमेंट सिक्योरिटी, सिक्योरिटी का मतलब होता है वादा पत्र, कि वादा करते हुए सरकार ने एक आ, कागज जो है bank को दे दिया कि देखो हम सरकार हैं, हम यहीं पे बैठे हैं, हम आपको दो साल के बाद सौ की जगह एक सौ दो करोड़ रुपए दे देंगे, आप अभी हमारे को स्कीम चलाने के लिए सौ करोड़ रुपए दे दो। उसे कहा जाता है कि सरकार ने एक वादा पत्र, बेसिकली ये क्या होता है, वादा पत्र होता है, वादा पत्र। आप इसको हिंदी में ऐसे समझो, वादा पत्र, कि सरकार ने कागज के ऊपर वादा करके bank को दे दिया कि हाँ भाई मैं आपसे सौ करोड़ रुपए ले रहा हूं और मैं आपको एक सौ दो करोड़ रुपए एक से दो साल के बाद वापस कर दूंगा। इस कागज के ऊपर ये सब लिखा होता है और इसे कहते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी। अगर ये कॉन्सेप्ट समझ आता है तो फटाफट से थम्स अप देंगे। अगर ये कॉन्सेप्ट समझ आ रहा है तो फटाफट से थम्स अप देंगे। अगर ये कॉन्सेप्ट समझ आ रहा है तो फटाफट से थम्स अप देंगे एवरीवन। यस, ठीक है। तो इस तरीके से bank के पास, इस तरीके से bank के पास गवर्नमेंट सिक्योरिटीज आती हैं, इस तरीके से bank के पास गवर्नमेंट सिक्योरिटीज आती हैं। अब बात आती है रीपर्चेज ऑपरेशन की। अब बात आती है रीपर्चेज ऑपरेशन की। इसमें क्या हो रहा है, bank के पास जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज पड़ी हुई हैं वो आरबीआई को देगा कोलैटरल की तरह। कोलैटरल की तरह मतलब गिरवी रखवाने की तरह। कोलैटरल की तरह मतलब गिरवी रखवाने के लिए bank जो है वो सिक्योरिटीज को आरबीआई को देगा, कोलैटरल रखवाने के लिए, गिरवी रखवाने के लिए सिक्योरिटीज bank को देगा। पलटे में आरबीआई जो है वो आईसीआईसीआई को पैसा देगा कि लो अब आप ये पैसा लो, अब आप ये पैसा लो और आगे टाटा को और अंबानी को ये पैसा जो है आप लोन में दे दो। क्या ये साइकिल क्रिस्टल क्लियर हो रही है कि bank को कुछ ना कुछ गिरवी रखवाना पड़ेगा आरबीआई के पास, तभी आरबीआई जो है bank को रेपो ऑपरेशन के अंदर पैसा देगा। Is this point crystal clear और नॉट? सर समझ आ रहा है? एक एक बात समझ आ रही है? हाँ है ना? जल्दी।
ओहो, कोई पूछ रहा है सर आप अदर सब्जेक्ट टीच करते हैं क्या? बता दो भाई मैं क्या क्या पढ़ाता हूँ एक बारी, जो पढ़ चुके हैं फटाफट से बता दो एक बारी चैट में, जल्दी से बता दो। तो हमने देखा कि आईसीआईसीआई bank ने सिक्योरिटी दी आरबीआई को और पलटे में आरबीआई ने पैसा दिया। यह पैसा आगे टाटा अंबानी को दिया गया। अब आप समझो इकोनॉमी का चक्कर कैसे घूम रहा है, इकोनॉमी की साइकिल, इकोनॉमी की रोटेशन कैसे घूम रही है। देखिए, टाटा अंबानी को पैसा मिला, टाटा अंबानी को लोन के फॉर्म में पैसा मिला। अभी मैं आपको बताऊंगा कि Repo rate का इस्तेमाल लिक्विडिटी कंट्रोल करने के लिए कैसे होता है, और शक्तिकांत दास ने जो बोला कि Repo rate अब से 5.9% हो जाएगा, 0.5% से इंक्रीज करा, उसका आपके लिए क्या मतलब है, कंज्यूमर के लिए क्या मतलब है, एस्पिरेंट के लिए क्या मतलब है, सारी बातें बताने वाला हूं अभी, ध्यान से देखेंगे। तो यहां पे क्या हुआ, यहां पे एक डाउट है कि गवर्नमेंट सिक्योरिटी है तो ये कैसे दे सकते हैं। बेसिकली हमारे देश में गवर्नमेंट सिक्योरिटी जो है वो ऐसा सत्य माना जाता है कि सरकार ने अगर कुछ वादा करा है तो वो एकदम पक्का वादा है। इसका मतलब ये होता है, यहां पे कीर्ति ने एक डाउट पूछा है कि सर गवर्नमेंट सिक्योरिटी कैसे दे सकता है bank. बेसिकली आप मैम ये समझिए बात कि अगर आईसीआईसीआई आरबीआई को पैसा लेने गया और वो कुछ बदले में रखवा रहा है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी का मतलब ये होता है कि कल को अगर ये bank बंद हो गया तो सरकार जो है वो पैसा आरबीआई को देगी। समझो यहां पे जो मैंने आपको एग्जांपल दिया, गवर्नमेंट सिक्योरिटी का मतलब था गवर्नमेंट का वादा, कि मतलब चाहे कोई सी भी सरकार हो, कल नरेंद्र मोदी सरकार, अटल बिहारी सरकार, मनमोहन सिंह सरकार, कोई सी भी सरकार हो, अगर प्रधानमंत्री बदल भी रहे हैं उससे फर्क नहीं पड़ता, भारत सरकार ने वादा करके आईसीआईसीआई bank को दिया हुआ है, तो कल को चुनाव में अगर सरकार पलट भी गई तो आईसीआईसीआई bank के पास ये वादा पत्र है कि हाँ भाई आपकी सरकार ने मेरा सौ, एक सौ दो करोड़ रुपए देना है, आप वो दो, मतलब कि सरकार ने 102 करोड़ रुपए देना है। अब आप समझो, साइकिल समझो, आईसीआईसीआई bank के पास वो वादा पत्र था कि सरकार से हमने 102 करोड़ रुपए लेना है, वो वादा पत्र इन्होंने आरबीआई को दे दिया। कहने का मतलब है आईसीआईसीआई ने क्या बोला कि कल को अगर मैं आरबीआई का पैसा नहीं लौटा पाया, अगर मैं कल रात मेरी bank बंद हो गई, रातों रात में bank बंद करके भाग गया, तो आरबीआई का पैसा डूबना नहीं चाहिए, मैंने सरकार से जो 100 करोड़ रुपए लेने थे अब वो आरबीआई सरकार से ले लेगा, मतलब कि आरबीआई का पैसा सेफ है। एवरीवन बात समझ आ रही है? कीर्ति ने जो डाउट पूछा आपको समझ आ रही है? एवरीवन, एवरीवन बात समझ आ रही है? कीर्ति का डाउट बहुत वैलिड था, आपको चेन समझ आ रही है इकोनॉमी की कि सरकार का जो वादा होता है वो पक्का वादा होता है, सरकार का जो वादा होता है वो पक्का वादा होता है, और इस वादे का मतलब है कि कल को अगर bank बंद करके भाग गया कोई तो आरबीआई के पास सरकार का वादा पत्र है और वो सरकार से पैसा वसूल सकती है। क्रिस्टल क्लियर हो रहा है? फटाफट से थम्स अप दे दो, बात क्लियर हो रही है या नहीं? फटाफट से थम्स अप दे दो एवरीवन, यस और नो, फटाफट से थम्स अप दे दो जल्दी से, हाँ या ना।
यहां पे एक डाउट और आ रहा है कि सर bank ने अगर ज्यादा पैसे ले लिए तो? सर देखिए, ये जो रेपो का ऑपरेशन पूरा होता है ये इस तरीके से डिजाइन करा गया है कि जितने रुपए की सिक्योरिटी है उतना रुपया ही आप आरबीआई से ले सकते हो। मतलब कि अगर ये सिक्योरिटी सपोज करिए 100 करोड़ रुपए की है, सपोज करिए अगर ये सिक्योरिटी 100 करोड़ रुपए की है तो आईसीआईसीआई जो है आरबीआई से 100 करोड़ रुपए ही ले सकता है, 100 करोड़ से ज्यादा नहीं ले सकता। यही मतलब होता है रेपो ऑपरेशन का कि जितने रुपए की आपके पास सिक्योरिटी है आप सिर्फ उतना ही पैसा आरबीआई से ले सकते हो, उससे ज्यादा नहीं ले सकते। दूसरा डाउट क्रिस्टल क्लियर है। ये डाउट किसका था? फाल्गुनी का। फाल्गुनी, अरे पढ़ाई लिखाई में क्या रखा है, नवरात्रि का टाइम है, आराम से गाना वाना गाओ, UPSC में क्या रखा है? समझ आ गए? चलूं आगे, चलूं आगे, चलूं आगे एवरीवन? ऑल राइट, आगे चलते हैं। अब आप ये समझिए, इंटरेस्ट पे आ रहा हूं अभी, आरएम भाई अभी इंटरेस्ट पे आ रहा हूं, अभी पांच मिनट दीजिए आपको इंटरेस्ट समझा रहा हूं मैं पूरा। पहले आप एक बारी जो मैं बता रहा हूं साइकिल वो समझिए कि मार्केट में पैसा कैसे घूम रहा है। आरएम भाई अभी आ रहा हूं मैं आपके डाउट पे सर। तो आप ये देखिए कि टाटा और अंबानी के पास जब पैसा आया तो ये पैसा आने पे क्या करेंगे? अब ये बिजनेसमैन लोग हैं, बड़े लोग हैं, ये क्या करेंगे? बिजनेस एक्सपेंशन करेंगे। जैसे ही इन लोगों को जैसे ही इन लोगों को पैसा मिलता है आईसीआईसीआई से, जैसे ही इन लोगों को पैसा मिलता है ये लोग क्या करेंगे? बिजनेस एक्सपेंशन करेंगे। ये लोग क्या करेंगे? बिजनेस एक्सपेंशन करेंगे। बिजनेस एक्सपेंशन का मतलब है जामनगर में नई फैक्ट्री लगा दी, गुजरात में नई टाटा नैनो की फैक्ट्री लगा दी, वेस्ट बंगाल में नई टाटा सफारी की फैक्ट्री लगा दी, इस तरीके से फैक्ट्री लगाएंगे। मतलब कि इन लोगों को इन लोगों को जब ये पैसा मिलेगा तो ये नई रिफाइनरी फैक्ट्री, जियो मार्ट के नए मॉल खोल दिया, जियो लक्स खोल दिया और ये सब। तो अब क्या होगा, ये आगे लोगों को हायर करेंगे, आगे ये लोगों को हायर करेंगे, मतलब कि लोगों के हाथ में आगे जाएगा पैसा सैलरी के फॉर्म में। मतलब कि ए, बी और सी को इन्होंने हायर कर लिया और आगे लोगों के हाथ में पैसा जा रहा है। आप क्रोनोलॉजी समझिए, एक बार ये समझ गए जिंदगी भर इकोनॉमी भूलेंगे नहीं। समझ आ रही है बात? हाँ, अभी एक मॉनेटरी पॉलिसी का टॉपिक चल रहा है अविनाश, इसलिए मैं ये पढ़ा रहा हूं। इसके बाद IR, polity, environment, social issues सब पे आऊंगा एक एक करके। टॉपिक वाइज अप्रोच है तो इकोनॉमी ही नहीं सारे सब्जेक्ट्स कवर करूंगा मैं, डोंट वरी अबाउट इट। ये समझ आ रही है साइकिल कि आरबीआई से आगे निकले आईसीआईसीआई, आईसीआईसीआई ने आगे लोन दिया, लोन दिया तो ए, बी और सी के पास सैलरी के फॉर्म में पैसा आता है और इस तरीके से उन तक ये पैसा पहुंचा। आपको ये बात समझ आ रही है? अभी मैं बड़ी अच्छी लिंकेज करने वाला हूं, यहां पे ध्यान से देखना।
सारे सब्जेक्ट्स कवर करूंगा एक एक करके, लेकिन डिटेल में। मैं कोई टॉपिक बीच में आधा छोड़ना नहीं चाहता, इसलिए मैं इस अप्रोच के साथ चलता हूं कि आपने ये एक बार पढ़ लिया तो अगली बार अखबार में आपको खुद से समझ आ जाए। ठीक है, अब ये जो ए बी और सी को पैसा मिला, अब ये जो ए बी और सी को पैसा मिला, ए बी और सी को जो पैसा मिला है, इस पैसे का क्या करेंगे? आगे जाएंगे, नया माइक्रोवेव खरीदेंगे, नया फ्रिज खरीदेंगे, नए कपड़े खरीदेंगे, नया बच्चों के लिए स्कूल बैग खरीदेंगे, नई यूनिफॉर्म खरीदेंगे, साबुन, तेल, शैम्पू, ड्राई फ्रूट एटसेट्रा, सैलरी मिलेगी, ये सब खरीदेंगे। कहने का मतलब क्या है, अगर सैलरी मिली और ये सब खरीद रहे हैं, इसका मतलब इकोनॉमी में डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी, डिमांड से मेरे दिमाग में क्या आ गया, प्याज वाला एग्जांपल आ गया कि हर कोई सेम चीज के लिए ज्यादा पैसा देने को तैयार होगा और इससे मार्केट में Inflation जो है इंक्रीज होगा। मतलब कि अगर आरबीआई आसानी से बैंक्स को पैसा दे रहा है और bank आसानी से आगे लोन में पैसा घुमा रहे हैं, तो लोगों के हाथ में सैलरी जाएगी और सैलरी की वजह से क्या होगा, लोग मार्केट में जाके ज्यादा डिमांड करने लगेंगे कि आप दो सौ रुपए का तेल गिर दे, नई बाइक दिला दे, टायर बदल दे, एसी लगा दे, नई ट्यूबलाइट लगा दे। इस तरीके से खर्चे बढ़ेंगे, खर्चे हो रहे हैं भैया, और खर्चे बढ़ेंगे तो मार्केट में Inflation बढ़ेगी। क्रिस्टल क्लियर है? हाँ या ना? आरएम अभी आ रहा हूं मैं उस पर, अभी आ रहा हूं मैं उस पर। आरएम आपका डाउट मैंने देख लिया, मैं अभी आ रहा हूं उस पर। ये क्लियर है सबको? Everyone, everyone is this clear? Demand बढ़ेगी तो Inflation बढ़ेगी ही बढ़ेगी। दिमाग में कॉन्सेप्ट बैठ रहा नहीं, रटने वाला सीन नहीं चाहिए मेरे को, मेरे को रटने वाला सीन नहीं चाहिए। समझ आ रहा है, दिमाग में फ्लो चार्ट बैठ रहा है नहीं? अभी मैं और डिटेल में जा रहा हूं इसकी, एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है नहीं? मेरे को रटने वाला सीन नहीं चाहिए इधर, सबसे जवाब चाहिए फटाफट से, यस और नो। ठीक है सर, ये ऑपरेशन तो समझ में आ गया, ये ऑपरेशन तो समझ में आ गया सर, लेकिन अब एक बात बताओ, ये जो आपने वर्ड लिखा है रेपो, इस वर्ड का क्या मतलब है? साइकिल तो समझ में आ गई क्या हो रहा है, ये पूरी साइकिल हम समझ गए कि आरबीआई पैसा देगा bank को, bank देगा बिजनेसमैन को, बिजनेसमैन देगा आगे एम्प्लॉइज को, फर्दर डिमांड बढ़ेगी, Inflation बढ़ेगी। सर ये बात तो हम समझ गए, लेकिन ये जो आपने ऊपर बड़ा बड़ा कीवर्ड लिखा है रीपर्चेज ऑपरेशन, इसका क्या मतलब होता है, ये तो हमारे को समझ ही नहीं आया। आ जाओ उस पर आते हैं हम।
ये है आरबीआई, ये है आईसीआईसीआई। चेन समझना ध्यान से कैसे चल रही है। यहां पे शिवम जायसवाल ने पूछा सर जब डिमांड और सप्लाई मैच हो रही है तो फिर Inflation कैसे बढ़ेगी? सर ऐसा नहीं होता। देखिए सपोज करिए मेरी एक फैक्ट्री है, मैंने पांच बिस्किट के पैकेट बनाए क्योंकि अभी मंदा चल रहा है बाजार में, ठीक है, बाजार में मंदा चल रहा है, मैंने सिर्फ पांच बिस्किट के पैकेट बनाए, रातों रात टाटा और अंबानी को लोन मिल गया, उन्होंने कल हजार डिलीवरी बॉय अपने ये बिग बास्केट वाली एप्लीकेशन के लिए और रिलायंस जियो मार्ट के लिए रातों रात हजार लड़के हायर कर लिए। उन हजार लड़कों को सैलरी मिलने लगी, उन्होंने कहा अब हम भी बिस्कुट खाएंगे। अब वो पार्ले जी की जो डिमांड थी वो हो गई दो हजार पैकेट की, हर कोई दो दो पैकेट खा रहा है, फैक्ट्री बना रही थी पांच पैकेट, ये सब लोग मांग रहे हैं दो हजार पैकेट, तो डिमांड सप्लाई मिसमैच होगा ही होगा। जब जब मार्केट में पैसा बढ़ेगा, जब जब मार्केट में लिक्विडिटी बढ़ेगी, फैक्ट्री वाला एकदम से सप्लाई नहीं बढ़ाएगा, उसको भी तो पैसा चाहिए, उसको तो अच्छा लग रहा है पैकेट महंगा होगा तो उसको ज्यादा प्रॉफिट होगा। एकदम से डिमांड सप्लाई कभी इक्विलिब्रियम में नहीं आती, ये बात ध्यान रखेंगे। क्लियर है? क्लियर है? शिवम जायसवाल का डाउट था, शिवम जायसवाल का डाउट था, क्लियर हो रहा है सर? चलूं आगे, क्रिस्टल क्लियर है? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्टेप नंबर वन क्या है अभी बताऊंगा, स्टेप नंबर टू क्या है अभी बताऊंगा। अभी सिर्फ आप समझो कि ये प्रोसेस पूरा स्टेप में हो रहा है। फिर उसके बाद स्टेप नंबर थ्री और फिर उसके बाद स्टेप नंबर फोर। जो रेपो ऑपरेशन होता है, जो रेपो ऑपरेशन होता है वो चार स्टेप्स में होता है। जो रेपो ऑपरेशन होता है वो चार स्टेप्स में होता है, समझेंगे। जो रेपो ऑपरेशन हो रहा है वो चार स्टेप्स में हो रहा है, ठीक है। कैसे हो रहा है फटाफट से बताएंगे। गवर्नमेंट सिक्योरिटी पता है क्या होती है? फटाफट से बताएंगे। पैसा पता है क्या होता है? गवर्नमेंट सिक्योरिटी और पैसा दोनों बात है, पता है हाँ या ना? जल्दी से जल्दी से थम्स अप देंगे अगर पता है तो। जल्दी से बताएंगे क्या आपको गवर्नमेंट सिक्योरिटी और लोन पैसा पता है? जल्दी से। ठीक है, ठीक है। अब देखिए क्या हो रहा है। आईसीआईसीआई सौ रुपए की गवर्नमेंट सिक्योरिटी लेके आईसीआईसीआई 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 सौ रुपए की गवर्नमेंट सिक्योरिटी लेके आरबीआई के पास गया, सौ रुपए की गवर्नमेंट सिक्योरिटी लेके आरबीआई के पास गया, सौ रुपए की गवर्नमेंट सिक्योरिटी लेके आरबीआई के पास गया, ठीक है। आरबीआई आईसीआईसीआई को कितने पैसे देगा? आरबीआई आईसीआईसीआई को कितने पैसे देगा? आरबीआई आईसीआईसीआई को सौ रुपए नहीं देगा, आरबीआई आईसीआईसीआई को सौ रुपए नहीं देगा, आरबीआई आईसीआईसीआई को नब्बे रुपए देगा। आरबीआई आईसीआईसीआई को नब्बे रुपए का लोन देगा, आरबीआई आईसीआईसीआई को नब्बे रुपए का लोन देगा। आरबीआई आईसीआईसीआई को नब्बे रुपए का लोन देगा, आरबीआई आईसीआईसीआई को नब्बे रुपए का लोन देगा। सर आपका हो गया दिमाग खराब, आप कुछ भी बोले आ रहे हो। नहीं, ये बात सच है। कैसे देखो, नब्बे रुपए का लोन देगा, इसे कहते हैं इकोनॉमी की भाषा में, प्रीलिम्स और मेंस दोनों जगह टर्म यूज होगा, डिस्काउंट टू फेस वैल्यू। इस पूरे कॉन्सेप्ट का नाम होता है, इस पूरे कॉन्सेप्ट का नाम है discount to face value. Sir क्या बोले आ रहे हो, कुछ समझ नहीं आ रहा, अभी आएगा, दो मिनट दो बस। देखो यहां पे ध्यान से समझेंगे, यहां पे ध्यान से समझेंगे, ध्यान से समझेंगे। क्या सपोज करिए गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, सरकार का वादा पत्र, इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, सौ रुपए। एक गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, एक गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, सौ रुपए। एक गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, सौ रुपए। सिक्योरिटी के ऊपर जो रेट लिखा हुआ है, सिक्योरिटी के ऊपर जो रेट लिखा हुआ है, इसे क्या बोलते हैं, फेस वैल्यू। सिक्योरिटी के ऊपर जो रेट लिखा हुआ है उसे क्या बोलते हैं, फेस वैल्यू। ध्यान से देखेंगे, सिक्योरिटी के ऊपर जो यहां पे रेट लिखा हुआ है उसे बोलते हैं फेस वैल्यू। फेस वैल्यू, उसके फेस पे जो रेट लिखा हुआ है उसे कहते हैं फेस वैल्यू। सरकार ने जो सिक्योरिटी इशू करी उसके ऊपर सौ रुपए का रेट लिखा हुआ है, इसलिए उसे बोले आता है फेस वैल्यू। जल्दी से बताएंगे, बात समझ आती है नहीं? फेस वैल्यू, ये जो मैंने यहां पे टर्म लिखा है फेस वैल्यूज का क्या मतलब है, समझ आ रहा है? डिस्काउंट भूल जाओ, अभी बता रहा हूं डिस्काउंट क्या है। फेस वैल्यू जो मैंने यहां पे टर्म लिखा है, क्या वो समझ आ रहा है? फेस वैल्यू जो मैंने यहां पे टर्म लिखा है, क्या वो समझ आ रहा है?
एवरीवन, फेस वैल्यू जो मैंने यहां पे टर्म लिखा है वो समझ आ रहा है कि सिक्योरिटी के ऊपर जितना रेट लिखा हुआ है, सिक्योरिटी के ऊपर जितना रेट लिखा हुआ है, सिक्योरिटी के ऊपर जितना रेट लिखा हुआ है उसे हम कहते हैं क्या? फेस वैल्यू। उसे हम कहते हैं क्या? फेस वैल्यू। उसे हम कहते हैं face value. Correct everyone, correct और नॉट? यस, ठीक है। आईसीआईसीआई bank ने आरबीआई को गवर्नमेंट सिक्योरिटी दी सौ रुपए की फेस वैल्यू की, मतलब उसके ऊपर क्या लिखा हुआ है? सौ रुपए लिखा हुआ है। ऐसी एक सिक्योरिटी आईसीआईसीआई bank ने आरबीआई को दी। ठीक है सर, ये स्टेप नंबर टू क्या है? स्टेप नंबर टू है कि जो फेस वैल्यू है, आरबीआई कभी भी उतना पैसा आईसीआईसीआई bank को नहीं देगा। आरबीआई कभी भी उतना पैसा आईसीआईसीआई bank को नहीं देगा। सर तो फिर क्या देगा? हमेशा फेस वैल्यू से कम पैसा देगा। आप देखिए यहां पे फेस वैल्यू अगर सौ रुपए की है तो आईसीआईसीआई जो है वो नाइंटी रुपीस का लोन दे रहा है। फेस वैल्यू अगर सौ रुपए की है तो लोन दे रहा है नाइंटी रुपीस का, मतलब कि फेस वैल्यू से कम पे लोन दे रहा है, फेस वैल्यू से कम पे लोन दे रहा है। दिख रहा है, दिख रहा है, दिख रहा है, दिख रहा है। अभी बता रहा हूं वर्षा, अभी बता रहा हूं इसका रीजन क्या होता है। ये समझ आ रहा है सबको? दिख रहा है कि जो फेस वैल्यू होती है, फेस वैल्यू से कम रेट पे यहां पे पैसा दिया जाता है। करेक्ट और नॉट? यस, इतना क्लियर हो रहा है? ठीक है। ये जो फेस वैल्यू से कम रेट पे लोन दिया जा रहा है, ये जो फेस वैल्यू से कम रेट पे लोन दिया जा रहा है, इसको कहते हैं डिस्काउंट टू फेस वैल्यू। मतलब भैया भैया इसकी एमआरपी सौ रुपए है, कुछ तो डिस्काउंट दो। हाँ बहन जी सौ रुपए है, लेकिन क्योंकि आप रेगुलर कस्टमर हो तो आपको मैं ये नब्बे रुपए में देने को तैयार हूं, डिस्काउंट दे दो, डिस्काउंट दे दो। डिस्काउंट का मतलब क्या होता है? जितने का उसके ऊपर स्टिकर लगा है उससे कम रेट पे हमारे को कोई चीज खरीदनी है। Discount, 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 big billion day, उधर लिखा होता है काट के हजार रुपए की आइटम पांच सौ में, आठ सौ रुपए की आइटम दो सौ में, मतलब कि डिस्काउंट, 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 जितने रुपए का टैग लगा है उससे कम अमाउंट पे आप कोई चीज खरीद रहे हो, डिस्काउंट, डिस्काउंट। समझ आ रहा है डिस्काउंट का मतलब? डिस्काउंट, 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 समझ आ रहा है? मतलब कि क्या हुआ, सिक्योरिटी थी सौ रुपए की, सिक्योरिटी थी सौ रुपए की, सिक्योरिटी थी सौ रुपए की, ये जो सिक्योरिटी है ये सौ रुपए की है, ये सिक्योरिटी सौ रुपए की है, लेकिन आरबीआई ने उसके सामने सिर्फ नब्बे रुपए दिए, मतलब कि डिस्काउंट टू फेस वैल्यू पे यहां पे लोन दिया गया। फेस वैल्यू जो है सौ रुपए की, उसके ऊपर कोई डिस्काउंट लगाया और फिर आरबीआई ने लोन दिया।
Discount to face value, discount to face value, discount to face value, discount to face value, face value उसके ऊपर डिस्काउंट, उतना लोन आरबीआई bank को देगा। क्रिस्टल क्लियर है, हाँ या ना? एक एक वर्ड, एक एक पॉइंट। यस, क्रिस्टल क्लियर है? Discount to face value, issued at discount to face value. तीसरा स्टेप, सपोज करो एक महीने बाद, सपोज करो एक महीने के बाद आईसीआईसीआई को अभी पैसा नहीं चाहिए, आईसीआईसीआई गया आरबीआई के पास कि भाई वो नब्बे रुपए अपने वापस ले लो और मेरी गवर्नमेंट सिक्योरिटी मेरे को वापस दे दो। नब्बे रुपए अपने वापस ले लो और मेरे को गवर्नमेंट सिक्योरिटी दे दो। बता रहा हूं अभी कौन बेनिफिट करेगा डिस्काउंट से। आईसीआईसीआई गया आरबीआई के पास, कह रहे ये जो अपने नब्बे रुपए हैं वापस ले लो और मेरे को मेरी गवर्नमेंट सिक्योरिटी वापस दे दो। यही होना चाहिए, हाँ है ना? यही होना चाहिए, यस और नो एवरीवन? यही होना चाहिए, यस यस और नो? यही होना चाहिए, हाँ या ना? आरबीआई ने बोला भैया ऐसा है, यहां पे मैं भी बिजनेस करने बैठा हूं, अब जो है ये सिक्योरिटी आपको मेरे से अगर चाहिए तो आप ये मुझसे फेस वैल्यू पे खरीदोगे, मतलब you will have to repurchase these securities from me. RBI ने बोला you will have to repurchase these securities from me, you will have to repurchase these securities from me. Repurchase का मतलब आरबीआई ने बोला आपकी सिक्योरिटी मेरे पास पड़ी है, उसकी फेस वैल्यू है सौ रुपए, अब आप मेरे को सौ रुपए दो तो मैं आपको ये सिक्योरिटी वापस करूंगा। मतलब कि ये जो सिक्योरिटी मेरे पास पड़ी है आप इसको मेरे से रीपर्चेस करो तभी मैं आपको ये सिक्योरिटीज वापस करूंगा। मतलब कि आरबीआई ने नब्बे रुपए दिए लेकिन वापसी उसे सौ रुपए मिले, ये दस रुपए जो है ये आरबीआई का प्रॉफिट है। समझ आ गया everyone? Is this point clear? क्या ये बात समझ आती है कि ये जो है आरबीआई का प्रॉफिट है, ये डिफरेंस जो है ये आरबीआई का प्रॉफिट है? यस, हाँ है ना?
Is this point crystal clear? कि आईसीआईसीआई ने पहले सिक्योरिटी दी, आरबीआई ने डिस्काउंटेड फेस वैल्यू पे लोन दिया, उसके बाद आरबीआई कहता है you will have to repurchase these securities from me. तो आरबीआई ने आरबीआई ने government securities जो है वो वापस करी और आईसीआईसीआई को government securities की फेस वैल्यू जो थी उतना पैसा आरबीआई को देना पड़ा। ये जो डिफरेंस है ये आरबीआई का प्रॉफिट है। ये जो डिफरेंस है this is the profit of RBI. ये जो डिफरेंस है this is the profit of RBI. समझ आ रहा है? यस और no? Everyone, is this point crystal clear? Is this point crystal clear? Yes और नो? समझ आ रहा है? Repurchase operation, repurchase operation इसे कहते हैं redeemed at par. Repo operation के लिए हमेशा दो टर्मिनोलॉजीज यूज होती हैं। रेपो ऑपरेशन के लिए हमेशा दो टर्मिनोलॉजीज यूज होती हैं। एक कि रेपो में क्या हो रहा है, step number one, securities are issued at discount to face value. जितनी उनकी फेस वैल्यू है उसके ऊपर डिस्काउंट पे उन्हें इशू किया जाता है, but they are redeemed at par, but these securities are redeemed at par. Redeemed at par का मतलब होता है, रिडीम्ड एट पार का मतलब होता है, इस शशि थरूर वर्ड का मतलब है कि जब आपको वापस से government securities खरीदनी है तो वो आपको फेस वैल्यू पे खरीदनी पड़ेंगी। वापस से जब आपको government securities खरीदनी है, वापस से जब आपको गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीदनी है तो वो आपको फेस वैल्यू पे खरीदनी पड़ेंगी। मतलब कि they are issued at discount to the face value. जो फेस वैल्यू है उसके डिस्काउंट में उन्हें इशू किया जाएगा। लेकिन रिडीम का मतलब होता है वापस खरीदना, रिडीम का मतलब होता है वापस खरीदना। जब आप उन्हें वापस खरीदोगे तो वो आप फेस वैल्यू पे ही वापस खरीदोगे। They are issued at discount to face value, but they, they are redeemed at par, but they are redeemed at par. Is this point crystal clear? समझ आ रहा है? अखबार में ये टर्म आप बहुत पढ़ोगे, अखबार में ये टर्म आप बहुत पढ़ोगे, issued at discount to face value but redeemed at par. Is this concept crystal clear? Repo operation का, रेपो ऑपरेशन का ये कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर है? सबसे मेरे को जवाब चाहिए, हाँ या ना? यस।
राइट, ऑल राइट, तो हमने इधर ये देखा, हमने इधर ये देखा, हमने इधर ये देखा, जस्ट अ मोमेंट, राइट, हमने इधर ये देखा कि आरबीआई जो है, कि जो आरबीआई है, ये जो आरबीआई है, ये यहाँ पे पैसा दे रहे हैं आईसीआईसीआई को government securities के बदले, और ये यहाँ पे डिस्काउंट पे इशू हो रही हैं, they are issued at discount. अब समझो, अब समझो, समझो आप यहाँ पे गेम क्यों आ रहा है, शक्तिकांत दास ने क्या करा समझो। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि 0.5% से जो Repo rate इंक्रीज हुआ उसका क्या मतलब है। Case one, case two, case one, case two. देखिए, एक्सिस bank 100 रुपए की सिक्योरिटी लेके आया, एक्सिस bank 100 रुपए की सिक्योरिटी लेके आया, आरबीआई ने उसे दिए 90 रुपए। आगे एक्सिस bank ने 90 रुपए का लोन टाटा को दिया और आगे टाटा ने ये 90 रुपए सैलरीज में डिस्ट्रीब्यूट कर दिए। आगे टाटा ने ये 90 रुपए सैलरीज में डिस्ट्रीब्यूट कर दिए। ठीक है, एक साइकिल। सेकंड केस, सेकंड केस, यहां पे हमेशा के लिए रेपो क्लियर होने वाला है, ध्यान से देखना।
सेकंड केस, सेकंड केस, सौ रुपए की गवर्नमेंट सिक्योरिटी दी, सौ रुपए की गवर्नमेंट सिक्योरिटी दी, आरबीआई ने बोला मैं Repo rate बढ़ा रहा हूं, आरबीआई ने बोला मैं Repo rate बढ़ा रहा हूं, आरबीआई ने बोला मैं Repo rate इंक्रीज कर रहा हूं 0.5% से, मैं Repo rate को इंक्रीज कर रहा हूं, ब्याज को इंक्रीज कर रहा हूं। Repo rate का मतलब आप समझो profit of RBI, Repo rate का मतलब समझो profit of RBI, profit of RBI मतलब कि आप ये देखिए यहां पे आरबीआई को दस रुपए का प्रॉफिट हो रहा था, Repo rate का मतलब है profit of RBI, profit of RBI, यहां पे आरबीआई को दस रुपए का प्रॉफिट हो रहा था, तो प्रॉफिट ऑफ आरबीआई का क्या मतलब है कि आरबीआई इनके बीच में डिफरेंस ज्यादा रखेगा, इनके बीच में डिफरेंस ज्यादा रखेगा, मतलब कि आरबीआई ने बोला मैं Repo rate बढ़ा रहा हूं, Repo rate बढ़ा रहा हूं, मतलब कि अब मैं आपको सिर्फ 85 रुपीस दूंगा, मतलब कि पहले जो मैं आपको नब्बे रुपए दे रहा था और मेरे को यहाँ पे दस रुपए का प्रॉफिट हो रहा था, अब मेरे को दस का नहीं बल्कि मेरे को यहाँ पे पंद्रह रुपए का प्रॉफिट चाहिए, मेरे को यहाँ पे पंद्रह रुपए का प्रॉफिट चाहिए, Repo rate बढ़ा रहा हूं। Repo rate का मतलब होता है प्रॉफिट ऑफ आरबीआई, मतलब कि आरबीआई कितना प्रॉफिट कमाने वाला है। अगर आरबीआई ने अपना प्रॉफिट इंक्रीज कर दिया तो सेम अमाउंट ऑफ सिक्योरिटी पे आरबीआई ज्यादा डिस्काउंट काटेगा, ज्यादा डिस्काउंट काटेगा। More is the repo rate, more is the discount, more is the repo rate, more is the discount. लिखो स्टेटमेंट, प्रीलिम्स की सीधी स्टेटमेंट निकलेगी, more is the repo rate, more is the profit of RBI, more is the repo rate, more is the discount on government security, more is the repo rate, more is the discount on face value of government securities. लिखो जल्दी जल्दी लिखो, जल्दी लिखो ये। तो यहां पे क्या हो रहा है, सौ रुपए की गवर्नमेंट सिक्योरिटी दे दी, उसके बाद 85 रुपीज आरबीआई ने दिए, मतलब कि एक्सिस ने आगे टाटा को 85 का लोन दिया, मतलब कि 85 का लोन दिया, मतलब कि टाटा ने आगे 85 रुपीस की सैलरी बांटी, मतलब कि सैलरी पहले से कम हो गई। यहां पे 90 रुपीस की सैलरी जा रही थी, यहां पे 85 की सैलरी जा रही है। पांच रुपए का बिस्कुट कम बिकेगा, पांच रुपए का प्याज कम बिकेगा, पांच रुपए का माइक्रोवेव बाइक कम बिकेगा, और पांच रुपए की जब डिमांड कम होगी तो Inflation अपने आप कम होगी। क्रिस्टल क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है, हाँ या ना, हाँ या ना, सबसे जवाब चाहिए, सबसे जवाब चाहिए एवरीवन।
समझ आया? दिमाग में कॉन्सेप्ट बैठ रहा है, मेरे को रटने वाला सीन नहीं चाहिए। समझ आ रहा है सबको? जल्दी जवाब दो। Yes or no? Yes or no? Everyone, everyone, yes or no? Yes. तो क्या सर यहां पे आपको ये बात समझ में आ रही है कि अगर Repo rate इंक्रीज होगा, अगर Repo rate इंक्रीज होगा तो मार्केट में लिक्विडिटी कम होगी। क्लियर हो रहा है? शक्तिकांत दास ने क्यों बोला कि मेरे को Repo rate बढ़ाना है? अगर Repo rate इंक्रीज होगा, अगर Repo rate इंक्रीज होगा, अगर Repo rate इंक्रीज होगा, अगर Repo rate इंक्रीज होगा तो यहां पे लिक्विडिटी कम होगी, जिसकी वजह से हम Inflation को टैकल कर पाएंगे। क्या ये कॉन्सेप्ट क्लियर है? हाँ या ना? Getting it? Getting it everyone? Everyone getting it? RBI ने परसों जो मॉनेटरी पॉलिसी निकाली उसमें Repo rate को 5.4 से बढ़ा के 5.9 कर दिया। अब आप मेरे को चैट में बताओगे फटाफट इसका क्या मतलब होता है। तीन चार जो मैंने कंक्लूजन्स आपको बताए regarding profit of RBI, regarding discount to face value, regarding inflation, regarding money supply, चार कंक्लूजन चैट में मेरे को चाहिए एक सेकंड में। पॉइंट नंबर 1 2 3 4 करके जल्दी से बताओ क्या होगा। अगर आरबीआई ने Repo rate को इंक्रीज कर दिया, अगर आरबीआई ने Repo rate को इंक्रीज कर दिया, चार कंक्लूजन मेरे को चैट में चाहिए आप सबसे एक सेकंड के अंदर, जल्दी से, कि अगर Repo rate इंक्रीज हो गया तो चार कंक्लूजन क्या निकलते हैं इसके मॉनेटरी पॉलिसी में। करेक्ट, मार्केट में लिक्विडिटी कम होगी, Sameer Sharma. Profit of RBI Yoginder सही है, लिक्विडिटी कम नमिता सही है, लेस लिक्विडिटी स्नेहा, नवाज भाई profit of RBI correct, correct, RBI का प्रॉफिट लो लिक्विडिटी हर्ष त्रिवेदी बिल्कुल सही, profit of RBI low liquidity, और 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 ठीक है, डिस्काउंट रेट प्रतीक्षा ठीक है, ठीक है।
Liquidity, discount to face value, inflation, ठीक है, ठीक है, ठीक है, डिमांड कम हो जाएगी, डिमांड कम हो जाएगी, प्रॉफिट, डिस्काउंट, लो लिक्विडिटी, रिचा एकदम सही, एकदम सही, एकदम सही। मतलब मोर और लेस आपके दिमाग में कंक्लूजन बैठ चुका है। अब आपको समझ आ रहा है। अगली बार, अगली बार आपको मेरी क्लास में आने की जरूरत नहीं है, सिंपली अखबार में आप देखोगे Repo rate, आपके दिमाग में पूरा एनालिसिस क्लियर हो जाएगा। क्या Repo rate बढ़ा तो क्या होगा, कम होगा तो अभी मैं बता रहा हूं, एक सेकंड में हल्का सा जिस दे दूंगा आपको, अपने आप आप पूरा गेम समझ जाओगे। अगली बार आपको डिपेंडेंट होने की जरूरत नहीं है किसी के भी ऊपर, आप खुद अपने दिमाग से चार कंक्लूजन निकाल लोगे कि अगर Repo rate में थोड़े से भी चेंजेस आ रहे हैं तो उसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा लिक्विडिटी, आरबीआई की प्रॉफिटेबिलिटी, Inflation और डिमांड के ऊपर। Yes, correct, once and for all ये कॉन्सेप्ट खत्म है। एक बार ही फटाफट मैं केस बता रहा हूं आपको लो Repo rate का। ये आज की तारीख में current affairs में नहीं है, लेकिन क्योंकि हम एक टॉपिक कर रहे हैं तो मैं आपको पूरा ही कवर करा देता हूं, जिससे आपको खुद से पढ़ना ही ना पड़े। लो Repo rate का एक बारी मैं आपको केस बता रहा हूं फटाफट से कि यहाँ पे क्या होने वाला है। लो Repo rate का मैं आपको एक बारी केस बताने वाला हूं कि यहाँ पे क्या होने वाला है। ब्लॉक डायग्राम बना रहे हैं, ब्लॉक डायग्राम बना रहे हैं, ब्लॉक डायग्राम बना रहे हैं एवरीवन। ये ब्लॉक डायग्राम बना लो, ये नोट्स हो गए आपके। आपको इसके बाद कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, सिंपली आपको बस ये ब्लॉक डायग्राम फॉलो करना है और आपका पूरा Repo rate का कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाएगा। ब्लॉक डायग्राम बना रहे हैं, यस और नो, ठीक है। सपोज करिए यहां पे Repo rate था 5.4%, सपोज करो सौ रुपए की गवर्नमेंट सिक्योरिटी दी, पलटे में आरबीआई ने 90 रुपीस दिए। सपोज टाटा ने 90 रुपीस का लोन लिया और आगे 90 रुपीस सैलरी में दे दिए, आगे 90 रुपीस सैलरी में दे दिए। ये एक बात हो गई। अब क्या हो रहा है, एक्सिस ने सौ रुपए की गवर्नमेंट सिक्योरिटी दी, Repo rate अब कम हो रहा है, Repo rate जो है वो कम हो रहा है, अब Repo rate जो कम हो रहा है, सपोज करो 4.75% हो गया, सपोज करो 4.75% हो गया। इस केस में जब Repo rate कम हो रहा है, जब Repo rate कम हो रहा है, आरबीआई की प्रॉफिटेबिलिटी कम होगी। बाकी तीन कंक्लूजन बता दो क्या होंगे जल्दी से। अगर Repo rate कम हो रहा है, एक हिंट मैंने दे दिया, आरबीआई की प्रॉफिटेबिलिटी कम होगी, बाकी तीन कंक्लूजन क्या होंगे जल्दी बता दो। स्नेहल बहुत सही पॉइंट बताए हैं, शिवम जायसवाल करेक्ट बिल्कुल, जल्दी बता दो, जल्दी बता दो। अगर Repo rate कम होगा तो बाकी तीन कंक्लूजन क्या होंगे? एक हो गया आरबीआई की प्रॉफिटेबिलिटी कम होगी, और यहां पे मैं नंबर 90 से ज्यादा लिखूं या 90 से कम लिखूं, पहले आप ये बताओ मेरे को। यहां पे जो नंबर लिखना है वो 90 से ज्यादा लिखना है, 90 से कम लिखना है, पहले ये बताओ। यहां पे जो नंबर लिखना है कि 100 रुपए की गवर्नमेंट सिक्योरिटी के सामने कितना रुपए का लोन दिया, 90 से ज्यादा होगा या 90 से कम होगा, मोर देन 90 और लेस देन 90? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश, 90 से ज्यादा होगा। सपोज 93 रुपीज, एक्सिस ने यहां पे टाटा को 93 रुपीज दिए और आगे सैलरी के फॉर्म में, आगे सैलरी के फॉर्म में 93 रुपीज चले गए। क्या ये बात हमारे को समझ आ रही है कि मार्केट में लिक्विडिटी जो है वो इंक्रीज हो गई, मार्केट में लिक्विडिटी जो है वो इंक्रीज हो गई, लोग ज्यादा डिमांड करेंगे, मार्केट में डिमांड बढ़ गई, लोग ज्यादा डिमांड करेंगे, मार्केट में डिमांड बढ़ गई, और इससे क्या होगा, अल्टीमेटली जीडीपी ग्रो करेगा। कंक्लूजन लिखो, कंक्लूजन लिखो, कंक्लूजन लिखो जल्दी से। वो जो उधर कॉर्नर में मैंने कंक्लूजन लिखा है, लिक्विडिटी, डिमांड और जीडीपी, कंक्लूजन लिखो फटाफट से। प्रीलिम्स का वर्बेटिम क्वेश्चन निकलेगा, मेंस के 250 वर्ड के आंसर में हमारे को एक कंक्लूजन लिखना है। देखिए ये सवाल देखिए, do you agree with the view that GDP growth and low inflation have left Indian economy in a good shape? आप देखो जीडीपी और Inflation का यहां पे लिंक पूछ रहा है, मेंस 2019 का सवाल है। तो हमने क्या देखा कि अगर Inflation ज्यादा होगी, अगर Inflation ज्यादा होगी, क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट करते हैं, ये 2019 के current affairs का बेस्ट क्वेश्चन है, लेकिन 2023 के मेंस में अगले साल जब आप मेंस देने जाओगे या 24 में जब आप मेंस देने जाओगे तो ये क्वेश्चन हल्का सा ट्विस्ट हो जाएगा। मतलब कि 2023 या फिर 24 के हिसाब से अगर हम इस क्वेश्चन को समझें तो वहां पे क्वेश्चन क्या आएगा कि हाई Inflation जो है वो हमारी ग्रोथ को इंपैक्ट कर रही है। यहां पे क्वेश्चन क्या बनेगा कि जो हाई Inflation है, समझो मेंस का क्वेश्चन कैसे बनेगा वो देखो कि जो हाई Inflation है, जो हाई Inflation है that is impacting our growth, जो हाई Inflation है that is impacting our growth, जो हाई Inflation है that is impacting our growth. High inflation हमारे ग्रोथ को इंपैक्ट कर रही है, Inflation ज्यादा होने की वजह से हमारी ग्रोथ कम हो रही है। क्वेश्चन समझ आ रहा है क्या बनेगा? मेंस का क्वेश्चन समझ आ रहा है क्या बनेगा? क्वेश्चन समझ आ रहा है क्या बनेगा मेंस 2023-24 में कि अगर आज की तारीख में Inflation ज्यादा है तो उससे हमारी ग्रोथ इंपैक्ट हो रही है, give reason to support your argument. Question समझ आ रहा है? चैट में बताओ इसका आंसर क्या लिख सकते हैं, फिर मैं डिस्कस करता हूं मेंस का क्वेश्चन। मेंस 2019 का क्वेश्चन है, इसको मैंने आज के हिसाब से थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया है। आप चैट में फटाफट से सोच के बताओ, दिमाग लगाओ कि अगर Inflation बढ़ेगी तो ग्रोथ कम होगी, इसमें क्या पॉइंट्स लिख सकते हो। फटाफट से फॉर्डर पॉइंट्स बताओ मेरे को, फटाफट से फॉर्डर पॉइंट्स बताओ जल्दी से, जल्दी से एवरीवन।
जीडीपी लेस होगा वो तो मैंने बोला ही ना सर, मेंस में आप ये थोड़ी ना लिखोगे Inflation ज्यादा था जीडीपी कम हो, तो क्वेश्चन में दिया हुआ है। क्यों कम होगा वो बताओ मेरे को चैट में, क्यों कम होगा आप मेरे को चैट में वो बताओ, क्यों कम होगा चैट में आप मेरे को वो बताओ फटाफट से, क्यों कम होगा चैट में आप मेरे को वो बताओ एवरीवन, फटाफट से चैट में आप मेरे को बताओ कि क्यों कम होगा, जल्दी। मेंस के हिसाब से सोचो कि अगर आपको 250 वर्ड लिखने हैं इस मुद्दे पे तो कैसे लिखोगे, इस मुद्दे पे अगर आपको 250 वर्ड लिखने हैं तो कैसे लिखोगे, पहले ये सोचो आप। अगर इस मुद्दे पे 250 वर्ड लिखने हैं तो कैसे लिखोगे, पहले आप ये सोचिए। यहाँ पे 250 वर्ड्स आप कैसे लिखोगे। ठीक है, ठीक है, करेक्ट। आरबीआई का ज्यादा profit, unemployment, unemployment, demand less, less liquidity in market. नहीं, पावर्टी गलत वर्ड है अश्विनी, पावर्टी नहीं लिखेंगे। अंकुर ठीक है, सीपीआई इंक्रीज होगा। India cost push inflation, unemployment ठीक है, करेक्ट। साहिल, साहिल बिल्कुल सही पॉइंट है, करेक्ट। सोचो सोचो, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो। आपको दिमाग चल रहा है कि अगली बार जब अखबार पढ़ना है, किताब पढ़नी है तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, क्या वो दिमाग चल रहा है आपका? मेरे को आप ये बताओ, मेरा पर्पस आंसर लिखवाना नहीं है, मेरा पर्पस है आपका दिमाग चलाना। क्या आपको ये बात समझ आए? दिमाग चलेगा तो अपने आप कैसा भी क्वेश्चन आए निकलेगा ही निकलेगा। क्या दिमाग चल रहा है या नहीं, मेरे को सिर्फ इतना जवाब दो, दिमाग चल रहा है या नहीं एवरीवन, मेरे को सिर्फ इतना जवाब चाहिए, दिमाग चल रहा है या नहीं, सोच पा रहे हो या नहीं, मेरा काम वो है, सोच पा रहे हो या नहीं। यस, तो यहां पे हमने मॉनेटरी पॉलिसी का पॉइंट नंबर 1 देख लिया।
मॉनेटरी पॉलिसी का पॉइंट नंबर वन देख लिया कि Repo rate जो है उसको इंक्रीज किया गया 0.5% से। आपको हमारी अप्रोच समझ आ रही है इस क्लास की कि ये डेली न्यूज एनालिसिस नहीं है, ये डेली न्यूज एनालिसिस नहीं है। यहां पे अगर मैंने एक टॉपिक पकड़ लिया तो मैं उसको ऐसे ही कवर कराऊंगा कि प्री मेंस इंटरव्यू कैसा भी सवाल है वो आपसे निकलना चाहिए, वरना ये टॉपिक मैं 10 से 15 मिनट के अंदर खत्म कर सकता था। ये दूसरी क्लास में इस टॉपिक पे लगा रहा हूं और अगली क्लास भी इस टॉपिक पे जाएगी। समझ आ रहा है क्यों? क्या ये अप्रोच समझ आ रही है? Is this approach fine और नॉट? जल्दी से बताएंगे, क्या ये अप्रोच समझ आ रही है सबको? क्या ये अप्रोच सही है? मैं डेली क्लास लेता हूं खाटू श्याम, डेली क्लास लेता हूं, टेलीग्राम पर रोज एजेंडा डाल देता हूं अपना, मैं डेली क्लास लेता हूं। राइट, कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो रहे हैं? कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो रहे हैं? कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो रहे हैं? अब मैं करने जा रहा हूं दूसरी बात जो शक्तिकांत दास ने बोली। अब मैं करने जा रहा हूं दूसरी बात जो शक्तिकांत दास ने बोली। मैं यहां पे दूसरी बात करने जा रहा हूं जो शक्तिकांत दास ने बोली। पहली बात हो गई कि Repo rate को जो है 0.5% से इंक्रीज किया जाएगा और इसका क्या मतलब है वो मैंने आपको पूरा का पूरा डायग्राम से समझा दिया है। दूसरी बात जो शक्तिकांत दास ने बोली अपने मॉनेटरी पॉलिसी के रिव्यू में, उसका मतलब है स्टैंड को चेंज करेंगे to withdrawal of accommodation. Withdrawal of accommodation, ये दूसरी बात करी शक्तिकांत दास ने। पहली बात करी Repo rate इंक्रीज होगा, ये हमने देख लिया, पूरा एनालिसिस खत्म है। अब आ रहा हूं इस वाले मुद्दे पे, स्टैंड पे। देखिए, हर दो महीने बाद जब मॉनेटरी पॉलिसी आती है, हर दो महीने के बाद जब मॉनेटरी पॉलिसी आती है तो उस मॉनेटरी पॉलिसी में शक्तिकांत दास जो है वो स्टैंड बताते हैं। स्टैंड का मतलब क्या होता है, जो मैंने आपको बताया कि स्टैंड तीन तरीके का हो सकता है, अकोमोडेटिव, न्यूट्रल या हॉकिश। तीन तरीके का स्टैंड हो सकता है। मैंने आपको ये बताया था कि अकोमोडेटिव में लिक्विडिटी इंक्रीज करनी होती है, न्यूट्रल में लिक्विडिटी सेम रहती है और हॉकिश में लिक्विडिटी हमारे को कम करनी होती है। आज की तारीख में जो हमारी मॉनेटरी पॉलिसी का स्टैंड है वो है विड्रॉल ऑफ अकोमोडेशन। आज की तारीख में हमारा जो स्टैंड है that is withdrawal of accommodation, withdrawal of accommodation.
इसका क्या मतलब है? इसके अलावा standing deposit facility, marginal standing facility, CRR, इन सब का क्या मतलब है ये कल की क्लास में मैं दिखाऊंगा। आज की मजदूरी को हम यही रोकेंगे। सबसे पहले बताएंगे सब कुछ समझ आया या नहीं। आज की मजदूरी यही रुकेगी, ये बताएंगे सब समझ आया या नहीं, एक एक पॉइंट, एक एक वर्ड। मेरी साइड से कोई प्रॉब्लम, कोर्स में कोई प्रॉब्लम बताइए, आई फिक्स दैट। कोई problem, any problem, any problem. Telegram पे रोज लिंक्स और एजेंडा आ जाते हैं, आप वो देख लेना। आपको ये समझ आया कि कोई प्रॉब्लम मेरी साइड से, मेरी साइड से कोई problem, everyone, any problem from my side? पढ़ाने के तरीके में, कंटेंट डिलीवरी में, क्वेश्चंस में, एक्सप्लेनेशन में, डाउट रेजोल्यूशन में, जितने मैक्सिमम पॉसिबल डाउट्स हो पा रहे हैं मैं चैट में से ले रहा हूं, तो आपका कोई भी डाउट अनआंसर्ड नहीं रहेगा। मेंस वाला एक बार ही समीर रिकॉर्डिंग देख लो, नहीं समझ आएगा मैं दोबारा बता दूंगा। मेंस वाला नहीं समझ आया तो मेरे को बताना, मैं दोबारा बता दूंगा। अच्छा, हम मिल रहे हैं आधे घंटे बाद साढ़े बारह बजे दोबारा से सी सैट की क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए, उसमें आपको आना है। पिछली क्लास में हमने काफी अच्छे क्वेश्चंस करे थे, आज मैं bank पीओ के पुराने क्वेश्चंस कराऊंगा सी सैट के लिए जो इंपॉर्टेंट है, टेक्निक्स और ट्रिक्स भी बताने वाला हूं। तो शार्प साढ़े बारह बजे मिलेंगे हम सी सैट की क्लास के लिए, उसमें आपको जरूर आना है, उसमें आपको जरूर आना है। Right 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 right, all right. तो अभी रुकते हैं यहाँ पे, मिल रहे हैं शार्प साढ़े बारह बजे, मिल रहे हैं शार्प साढ़े बारह बजे सी सैट की क्लास के लिए। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अनस्टॉपेबल्स, lets crack it.